डॉक्टर और्थो आपको देता है तर्थ से पूरी आजाती एक भरपूर सिद्दगी यह कोई टेंपरिली पेन किलर नहीं आयुलवेदिक औश्वती है तो इस गिमिक में आपने परंबीर सिंग को फिर क्यों हटाया फिर आप राम कदम की गिमिक में कैसे फस गए फिर अगर हमको लगता है कि इसी के कारण हमारी सब्सक्राइब आप यह कह रहे हैं कि इनकी पार्टी में जो टूट-फूट मची हुई है उसके लिए इन्हों में एक स्क्रिप्ट तैयार कि एसी स्क्रिप्ट के मुंबई की कमिश्णर को हटाना पड़ जाता है तो मानिये आप गलती को इदर उदर का थो प्रहें हैं अब मुझे बताईए वो परंबीर सिंग्ट की गल्ती क्या है जो आप बता नहीं रहे हैं अप आप मुझे बताईए आप देश्मुक साब को पता है आपको भी पता है मुझे बताईए वो कौन सी गलती है जो माफी लायक नहीं है परमिल सिंकी मैं हाई कोड के खलाफ नहीं जा रही हूँ मैं अपने सवालों को बहुत समझदारी से पूछती हूँ क्यों कहा कि ऐसी गलती है जो माफी लायक नहीं है क्या मतलब है क्या कानून मालूम नहीं मुझे अनिल देश्मुक को कानून मालूम है तो उन्होंने ऐसा क्यों कहा फिर यह सवाल आप राम कदम से पूछेगा आपको पूरा हक है बिज मोहन सवालों का जवाब देने के लिए मेरा सवाल यह है कि परंबीर सिंग्ग ने वह कौन सी गलती की जो माफी लायक नहीं थी आप मुझे यह बताइए बहुत अच्छा किया प्रभू हुकम बहुत अच्छा किया आपने तैंक्यू मैं यह बोल रही हूं कि आप मुझे बताइ बड़िया लोग हैं बड़े इमानदार लोग हैं आपके आगे मैं श्री एक हजार आट भी लगा देती हूं मुझे कोई श्री श्री एक हजार आट ब्रिज मोहन श्रिवास्तव जी मुझे यह बताइए कि कौन सी गलती की परंबी सिंग्ने जो मापी लायक नहीं थी बता अब मुझे यह बताइए वह कौन सी गलती थी जिसके चलते आप माफी नहीं दे सकते के परंबीर सिंग को घलती बताइए मैं आपके लिए स्पेशली दुआएं करूँगी कि आपकी सरकार लंबी चले अच्छी चले ठीक है ब्रिज मोहन जी आप मुझे यह बताइए कि ऐसी कौन सी गलती थी जिसके चलते परंबीर सिंग को हटाना पड़ा जो माफी लायक नहीं थी वो कौन सी गलती थी जो अधिकारी अपने से छोटे जुनियर आफी सर्थ को नियंत्रित नहीं कर सकता है उसके लिए क्या किया जाए आज आप जैनल पर बेगिए अगर आपका एक असिस्टेंट आज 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 आपको रिजल्टी दे पारा है आप क्या करेंगी विल्यू कंटिनू डेट मैं आ आई सी पवार साहब इसके चलते मुंबई के पुलिस कमिश्णर को हटा दिया जाएगा कि तुमसे एक छोटा सा पुलिस का जो जवान था वो हंडल नहीं किया जा सका एपी आई एपी आई हैना असिस्टेंट पुलिस इंस्पेक्टर उमारास मुंबई में 45,000 पुलिस कर एक लोटा वजह है जो सीधे कमिश्णर को रिपॉर्ट करते है जो सी पवार साथ लुए पुरा का पूरी सरकार उनका समग करने तो बात करूं ना अब पवार साब को बोलने बीजा है आम तवर पर उपर यह ंप यह आए की ऐबर क्या यह एक मणका हूँ टे smoking गेंजण्ट होता है इसमिऊप צंड कि उपर कमिश्ट होता है या सारी श्पर स्पर वाइजily सुपर्वाइजनी लेवल में जो जो गल्ती करता है वो वो सह जाने जाहिए कमिशनर डा कब आता है किनिके नीचे के सब के भारी खतम होंकी तो कमीश्णर एक कभी अइसा होता है कि यह रिपोर्ट करता होगा तो Yapला रिपोरणी करता होगा तो ऊसे को रिपोर्ट करता है उन्का सुपर विजन उनके ऊपर नहीं होता है कि आइसा बहुत बार होता है पुलिश रिपार्मेंट में कि एक ऑफिसर को डाइरेक्ट एक कोई टास्क दिया जाता है वो जो टास्क देने वाला अधिकारी होता है वही उसी को रिपोर्ट करता है दूसरे को नहीं करता है दूसरे पूचा तो भी बता है कि साब्चे पूचल तो नॉर्मल कोर्स में यह जो दिख रहा है सिर्फ कमिश्णर को ट्रांसपर किया इसका मतलब सचीन वाजे एपी आई जो थे वो सीरे कमिश्णर को रिपोर्ट करते होंगे किशोर तिवारी कुछ कहना चाहरे और उसके बाद मैं आती हूं प्रिज मोहन जी आपके पास किशोर तिवारी जी पावार साब की सवाल का जवाब दीजेगा बाकी सारे अधिकारियों को क्यों नहीं हटाए आपने सिर्फ कमिश्णर क्यों फिर नहीं है देखो एनाए जिस तरीके से तलास कर रहा है तो उनको सवलत हो इसलिए हो रहा है अब मैं एक बात कर दूंको क्लियर और विका यह बहुत इंपोर्टन बात मैं बता रहा हूं कि जो जिलेटिन की स्टीक है वो नापपूर के एक फैक्टरी से आई जो पीजेपी के नेता किये दूसरा नोट मोजने की जो मशीन इन्होंने सीज की है यह भी यह भी के नेता किये अब एनाए और बीजेपी का क्या क्नेक्शन है यह मेरे समझ में नहीं आ रहा इनका क्या है कि एक पत्रकर को वजे नहें पकड़ लिया और बरमविर सिंग ने और। अमने भोला पक जाते अवं में पुछ लेकाश-च्छ उलकें वह तो आगेContian қट जैस तो आप तो 007 James Bond को भी मात दे रहे हैं तिवारी जी तो फिर देश में एक सबसे बड़ा सवाल था अभी कुछ सब्सक्राइब अधर सुनिये तो सही वो सोनम बेवफाय नोट पर लिखा जा रहा था आपको पता लग्या होगा कि इसने लिखा है जिस तरीके कि आपकी खोजबीन है I am शौर आप वहां तक पहुंच गए होंगे आथा थी एक भरपूर सिद्धिकी यह कोई टेंपरिली पेन किलर नहीं आयूर्वेदे कौशती है